हेलो स्टूडेंट, आज मैं आप लोगों को LCM और HCF topic के क्वेश्चन कराऊंगी। ये सभी क्वेश्चन आज क्रमागत संख्याओं पर आधारित हैं। कहने का मतलब कॉन्जुगेटिव नंबर के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन क्या है चलिए सीखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दे रखा है, तीन कॉन्जुगेटिव नंबर हैं जिनका प्रोडक्ट गुणनफल 210 है। आपसे कहा है कि स्मॉलर जो नंबर हैं उनका सम बताइए। तीन क्रमागत संख्याएं हैं जिनका गुणनफल दिया है बच्चों 210, छोटी संख्याओं का योग बताना है। तो सबसे पहले जो दिया है वो लिख लेते हैं। क्रमागत संख्याएं क्या होती हैं? क्रम से जो संख्याएं होती हैं उन्हें कहते हैं क्रमागत संख्या। जैसे मैं आपसे कहूं कि 4, तो 4 के बाद अगली क्या होगी 5, फिर अगली 6, तो ये तीन क्रमागत संख्या हो गई। इसकी जगह मैं कह सकती हूँ कि दूसरा कुछ ले लो, जैसे 11, तो अगली हो गई 12, अगली हो गई 13। ये कहलाती है क्रमागत संख्या है, कॉन्जुगेटिव नंबर्स। तीन क्रम से जो नंबर हैं उनके क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं। पहले क्वेश्चन में आपको उन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल या कहें प्रोडक्ट दिया है, तो सबसे पहले उसे हम लिख लेते हैं। आपको जो प्रोडक्ट दे रखा है या गुणनफल दिया है वो है 210। आपको इस तरह के यदि क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो आपको जो प्रोडक्ट दे रखा है सिर्फ आप उसके फैक्टर बनाएंगे। तो बना लेते हैं। 210 के गुणनफल बनाएंगे, गुणनखंड बनाएंगे। सबसे पहले 2 से डिवाइड हो रहा है, कर देते हैं 1 0 5 आया। अब 2 से डिवाइड नहीं हो रहा, अब 3 से डिवाइड कर देते हैं, तो ये होगा 3 और ये 5। अब ये 3 से डिवाइड नहीं हो रहा, 5 से कर देते हैं, 7 आया। अब 7 से कर देते हैं, 1 आया। तो हमें क्या मिला, हमें जो फैक्टर मिले बच्चों 210 के, वो मिले 2 × 3 × 5 × 7, ये मिले, इन्हें मैंने लिखा। अब आपको इनको ऑर्डर में बनाना है, क्रम से बनाना है। तो देखिए सबसे पहले 5 आता है, वो लिख लेते हैं। इन दोनों को हम 6 लिख सकते हैं, लिख लेते हैं, और ये 7। अब देखिए तीनों नंबर क्रम से हो गए, कैसे, 5, 5 के बाद 6, 6 के बाद 7, नंबर पता चल गए। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि छोटी संख्याओं का योग बताइए। तो छोटी संख्याएं देखो, स्मॉल नंबर कौन कौन से, 5 है और 6 है। 700 सबसे 7 सबसे बड़ा है तो उनका सम चाहिए। तो छोटी संख्या हमें पता चली 5 और 6 है, उनका सम या योग आपसे पूछा है और वो कितना आया बच्चों? 11। आपको इस क्वेश्चन में कहा है कि 3 कॉन्जिक्यूटिव नंबर का प्रोडक्ट दिया है 504। 3 क्रमागत संख्याओं का गुणनफल है 504। तो आपसे कहा है कि आप डिफरेंस बताइए, अंतर बताइए, किसमें? स्मॉलर नंबर में, छोटे संख्याओं में अंतर बताना है। सबसे पहले आपको जो गुणनफल बोला है या कहिए संख्याओं का प्रोडक्ट बोला है वो लिख लेते हैं, वो है बच्चों 504। अब क्या करोगे, ये जो नंबर है बेटा आपको इसके गुणनखंड बनाने हैं, फैक्टर बनाने हैं, तो बना देते हैं 504। सबसे पहले 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 5 2 आया, अभी भी 2 से डिवाइड हो रहा है, 1 2 6 आया, अभी भी 2 से डिवाइड हो रहा है, 6 3 आया। अब ये नंबर 2 से डिवाइड नहीं हो रहा है, 3 से कर दो तो 3 से करोगे तो 2 1 आया, अभी भी 3 से डिवाइड हो सकता है, 3 से करें तो 7 आया, फिर 7 से करेंगे तो 1 आया। अब आपको ये जो मिला है इसे लिख लेते हैं, फैक्टर जो मिले 2 into 2 into 2, 2 into 2 into 2, 3 into 3। अब 7 भी लिख लिया। हमें क्या चाहिए? क्रम से चाहिए, तो क्रम बना लेते हैं। इन तीनों को लिख सकते हो 8, बेटा इनको आप लिख सकते हो 9 और ये 7 बन गए क्रम से। कैसे? 7 8 9 बन गया, क्रम बन चुका है। पूछा है छोटी संख्याओं के बीच अंतर बताइए, तो बेटा सब छोटी संख्या है तो 7 और 8 है, है ना, तो डिफरेंस पूछा है आपसे, पूछा है अंतर, तो कैसे निकालोगे? 8 में से 7 को घटा दो, सॉल्यूशन 1 है। आपको इस क्वेश्चन में 3 कॉन्जिक्यूटिव नंबर का प्रोडक्ट दिया है 990। आपसे सबसे लार्जर नंबर, सबसे बड़ा नंबर पूछा है, लार्जेस्ट नंबर पता करना है। 3 क्रमागत संख्याओं का गुणनफल आपको पता है 990, तो सबसे पहले उसे लिख लेते हैं। आपको गुणनफल दिया है या कहिए प्रोडक्ट दिया है, वो दे रखा है 990। आपसे सबसे बड़ी संख्या पूछी है, आपको जो प्रोडक्ट दे या गुणनफल दे आप उसके फैक्टर बनाइए, तो बना देते हैं।
990 को 2 से यदि डिवाइड करोगे तो आएगा 495। अब ये 2 से डिवाइड नहीं हो रहा, इसे 3 से डिवाइड कर देते हैं तो ये आएगा 165। अभी ये 3 से डिवाइड हो सकता है, कर देते हैं 3 से डिवाइड, तो बच्चों 5 5 आया। अब ये 3 से डिवाइड नहीं हो रहा, 5 से कर देते हैं, 11 आया। अब 11 से करेंगे 1 आया। अब बेटा ये जो फैक्टर आए हैं उन्हें हम लिख लेते हैं। 2 into 3 into 3 into 5 into 11 क्रम से करना है तो इन दोनों को हम 9 लिख सकते हैं, इन दोनों को 10 और ये आपका 11। सबसे बड़ा नंबर चाहिए, स्मॉलर नंबर। इन तीनों में आपको 11 सबसे बड़ा दिखा, आपका सॉल्यूशन 11 है। आपसे इस क्वेश्चन में तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल दे रखा है 60। तीन कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स का प्रोडक्ट दे रहा है 60। सबसे पहले उसे लिख लेते हैं, गुणनफल या कहिए प्रोडक्ट, वो है 60। आपसे कहा है सम ऑफ the numbers, संख्याओं का योग निकालो। वो जो क्रम से हमें संख्याएं मिलने वाली है उसका योग पूछा है। चलिए करते हैं। सबसे पहले 60 के फैक्टर निकालेंगे, तो 60 लिखा, 2 से डिवाइड हो रहा है कर देते हैं, 3 0 आया। फिर 2 से डिवाइड करोगे 1 5 आया। अब 3 से डिवाइड हो रहा है 5 आएगा। अब 5 से करोगे 1 आएगा। हमें फैक्टर मिल गए, लिख लेते हैं 2 into 2 into 3 into 5। अब इन्हें सही क्रम में बना लेते हैं। पहले 3 लिख लेते हैं, इन दोनों को लिखा 4 और ये 5। तीनों क्रम से नंबर पता चल गए, पहला 3 तो दूसरा 4 और तीसरा 5 है। क्रम से मिल गए हमें नंबर। हमसे पूछा है योग, इन संख्याओं का सम चाहिए, योग पता करना है। तीनों को जोड़ दो, 3 + 4 + 5, आपको आंसर मिलेगा 12।